Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for Competitive Examinations and I am Piyush. तो यहाँ पर हम अपने dfccil exam के लिए जो आपका History of Indian Railways and DFCCIL का पर्टिकुलर टॉपिक है, जिससे आपके 24 क्वेश्चंस पूछे जाने हैं, वन ऑफ द हाईएस्ट, तो ये हम यहाँ पे कवर करने लग रहे हैं। और आज आपकी क्लास नंबर 15 है। आज की क्लास के सारे के सारे पॉइंट्स एज ऑलवेज इंपॉर्टेंट हैं। और ट्रेन्स के अलावा आज हम जो है आपकी इंपॉर्टेंट ट्रेन और बच रही है, जैसे विवेक एक्सप्रेस जो कि इंडिया की सबसे ल-, अब सबसे ज़्यादा रूट को कवर करने वाली ट्रेन हो गई। इसके अलावा आपका जो इंटरनेशनल ट्रेन हो गई, किसान रेल हो गई, ठीक है ना, किसान रेल के बारे में देखेंगे, स्वर्ण जयंती एक्सप्रेस हो गई। तो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है और बीच बीच में मैं जो है इधर उधर के फैक्ट भी डालूंगा, जैसे सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कौन सा है, सबसे लंबी ट्रेन कौन सी है, शेषनाग के बारे में पढ़ेंगे भाई शेषनाग क्या है, ठीक है ना। तो ये सब पॉइंट्स देखेंगे, बड़े आराम से नोट्स बनाते जाना। अगर अभी तक नोटबुक और पेन नहीं उठाई है तो शर्म करो, नोटबुक और पेन उठाओ, आई बात समझ में। चलो अब स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो भाई ये है आपकी class number 15 and as always चलते हैं अपने यहाँ पे। देखो भाई सबसे पहले विवेक एक्सप्रेस लिखा भी हुआ है, तो सबसे पहले इसी की कहानी को जो है निपटा लेते हैं। अच्छा एक चीज़ और, यहाँ पे मुझे एक बच्चे ने कल कमेंट किया था कि वो बच्चा शायद दूसरे स्टेट में छत्तीसगढ़ से था और या फिर कोई स्टेट से था, वो दूसरे स्टेट में अभी रह रहा है और उसको वैक्सीनेशन में उसको कुछ डाउट था कि वैक्सीनेशन मेरा होगा यहाँ पे या नहीं होगा। देखो ऐसा कुछ किसी को अगर इश्यू आता है कि आप किसी और स्टेट में हो या फिर कुछ बच्चे हैं जो पढ़ने के लिए बाहर गए हो और वहां पर अभी आप फंस गए हो और आपको वैक्सीनेशन करानी है, तो बिंदास कराओ। कोई दिक्कत अगर आए, आपको कोई कुछ बोले कि दूसरे स्टेट से, ऐसे कुछ दिक्कत नहीं आती है, ठीक है। ऐसे डाउट आपको आया भी कैसे कि दूसरे स्टेट में हो तो वैक्सीन लगेगी नहीं लगेगी, आराम से लगेगी, ठीक है। तब भी अगर कोई कुछ बोलता है तो उसको आपको बताना है अपनी प्रॉब्लम को कि भाई ये ये बात है, मुझे वैक्सीन तो लगवा, और आप उसमें आपको कोई कुछ नहीं बोलता है, ठीक है ना। आपका रजिस्ट्रेशन होगा सीधा ऐप से, क्या हो रहा है ऐप से सीधा रजिस्ट्रेशन हो रहा है, सीधा जाना है, उसमें स्टेट वाली कोई दिक्कत है ही नहीं। बाकी अगर कुछ दिक्कत आती है तो आप मुझे भी बता सकते हो पर्सनली, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो कोई गलत आपको कोई ऐसे रोके टोके कि अरे नहीं ये बात वो बात दूसरे स्टेट के वो वैक्सीन नहीं लगाएंगे, तो ये सब कुछ नहीं होता, ठीक है। रजिस्ट्रेशन करो कोविन पर। और अच्छा सब लोगों ने वैक्सीन वगैरह लगवा रखी है ना, अगर नहीं लगवा रखी है तो देखो लगवाओ। अच्छा उसमें आपको इश्यू आ रहा होगा, हो सकता है पोर्टल कुछ लोगों को आपको जो है पोर्टल पे जाने के बाद में स्लॉट नहीं मिल रहा होगा कुछ लोगों को, ठीक है। तो स्लॉट अपना देखते रहो टाइम टू टाइम वगैरह जो है स्लॉट वगैरह आप देखो, जैसे ही मिले तो जाके दनादन लगवाओ वैक्सीन, ठीक है ना। तो वैक्सीन वगैरह करवाओ और अपनी हेल्थ का तो आपको ध्यान रखना ही है, तभी तो सारी की सारी पढ़ाई काम आएगी, ठीक है। कोई इश्यू आता है आपको उसके रिगार्डिंग तो मुझे बताना, और कुछ भी ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। कोई भी गलत करे आपके साथ चुपचाप नहीं बैठना है। चलो अब देखो यहाँ पर विवेक एक्सप्रेस की बात करते हैं। एक बार में सारी की सारी चीजों को हटाओ और ये लो, देखो यहाँ पर आपका आ गया विवेक एक्सप्रेस। तो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो कि आपके विवेक एक्सप्रेस से पूछे जाएंगे। कलर को एक बार चेंज करेंगे और देखो यहाँ पे तो ये जो विवेक एक्सप्रेस है, सबसे पहली बात तो ये समझो, ये आपकी लॉन्च कब की गई थी? तो 2013 में। बड़ा ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है 2013 में की गई। और 2013 में क्यों की गई थी? तो ये जो वन फिफ्टियथ एनिवर्सरी थी one fiftieth anniversary one fiftieth anniversary किसकी? Of birth of Swami Vivekananda, of birth of Swami Vivekananda. तो भाई यहाँ से आपके दो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, इनको तो मैं नहीं छोड़ने वाला हूँ। देखो स्वामी विवेकानंद का सबसे पहले तो ये बताओ, बर्थ एनिवर्सरी ऑफ स्वामी विवेकानंद आपकी कब होती है? तो ये होती है एवरी ट्वेल्थ ऑफ जनवरी को। और एवरी ट्वेल्थ ऑफ जनवरी को हम क्या मनाते हैं? नेशनल यूथ डे भी मनाते हैं। क्यों मनाते हैं? अगेन स्वामी विवेकानंद जी का, क्योंकि बर्थडे है। और आई थिंक आप सभी लोग भी जो है स्वामी विवेकानंद जी को कहीं ना कहीं आइडलाइज करते होगे। बहुत बड़े मतलब इनके बारे में तो क्या ही कहने, ठीक है। तो स्वामी विवेकानंद जी का तो आइडियल आई थिंक सब, हर कोई बच्चा जो है, जो भी यूथ है, वो उनको मानता ही मानता होगा। अच्छा, अब इनकी जो है स्वामी विवेकानंद जी की इसका मतलब बर्थ कब हुई थी? अब देखो 150 इयर्स बाद की बात हो रही है ना, तो स्वामी विवेकानंद जी की बर्थ हुई थी 1863 में, ट्वेल्थ जनवरी 1863। तो अब देखो बेसिकली हुआ क्या, यहाँ पे 2013 में गवर्नमेंट ने जो है अनाउंस किया कि हम यहाँ पर जो है कुछ set of Vivek express train launch करेंगे। और एज ऑफ नाउ आपकी कितनी विवेक एक्सप्रेस हैं? टोटल चार हैं। अच्छा ये मत समझना विवेक एक्सप्रेस का मतलब कोई एक स्पेशल ट्रेन है, विवेक एक्सप्रेस ना टोटल चार हैं, जैसे राजधानी एक्सप्रेस अलग अलग है ना, कितनी सारी हैं, तो ऐसे ही जो विवेक एक्सप्रेस है आपकी वो टोटल कितनी है? चार हैं। अब इसमें से क्वेश्चन आपका बनता है कि सबसे बड़ी, आ, देखो इंडियाज क्या question बनता है, थोड़ा सा ध्यान से देखना है यहाँ पर आप। Train which cover, train which covers, which covers longest route, ठीक है ना। क्या समझ में आया आपको? हिंदी वाले जो बच्चे हैं एक बार एक्सप्लेन करता हूं। इसमें आपका question अगर पूछा जाए कि इंडिया का जो सबसे लंबा रूट है वो कौन सी ट्रेन कवर करती है, तो वो करती है आपका विवेक एक्सप्रेस तो है, लेकिन कौन सी वाली? डिब्रूगढ़ से लेकर के कन्याकुमारी वाली, ठीक है ना। कौन सी है? डिब्रूगढ़ से लेके कन्याकुमारी वाली। अभी मैं आपको बताऊंगा कौन कौन से रूट हैं विवेक एक्सप्रेस के टोटल चार के। तो ये हो गया आपका कन्याकुमारी, क्लियर है। डिब्रूगढ़ कहां पर पड़ता है बताओ फटाफट से? डिब्रूगढ़ पड़ता है आपका असम में। अब कन्याकुमारी तो सबको पता होगा, बताओ फटाफट से कन्याकुमारी कहां पड़ता है? तो कन्याकुमारी आपका पड़ता है तमिलनाडु में, ठीक है। कहां पड़ता है? तमिलनाडु में। अच्छा टोटल डिस्टेंस कितनी हो गई अगर आपसे कोई पूछ ले कितनी डिस्टेंस कवर करती है, क्योंकि इंडिया की सबसे बड़ी है, ये भी पूछ सकता है ना। तो फोर टू थ्री फोर, ठीक है ना, कोई बड़ी चीज है क्या इसको याद करना? फोर टू थ्री फोर, क्या दिक्कत है? कितने किलोमीटर को कवर करती है ये वाली train? Four two three four kilometre को कवर करती है। अब ये तो सबने सुना होगा कि चलो इंडिया की सबसे ज्यादा रूट को कवर करने वाली ट्रेन विवेक एक्सप्रेस है, डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी वाली। लेकिन एक और फैक्ट ध्यान में रखो, आपसे ये को ये वाला अगर आप लोगों को याद नहीं है ना तो कोई मतलब ही नहीं हुआ फिर तो। अगर आपसे पूछे वर्ल्ड में, वर्ल्ड में विवेक एक्सप्रेस अगर बात करी जाए तो वर्ल्ड में कौन से नंबर पे आती है इन लॉन्गेस्ट रूट कवर करने में, ठीक है ना? लॉन्गेस्ट रूट कवर करने में तो ये ट्वेंटी फोर्थ नंबर पर आती है पूरे वर्ल्ड में। तो समझ रहे हो, काफ़ी ज़्यादा सिग्निफिकेंस है इस वाली पर्टिकुलर ट्रेन की, डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी वाली जो विवेक एक्सप्रेस है। समझ गए सभी लोग? अरे बोलो हाँ क्लियर हुआ। चलो, अब यहाँ पर देखो बाकी के तीन रूट कौन कौन से हैं। पहला वाला तो आपका ये हो गया डिब्रूगढ़ टू कन्याकुमारी। दूसरा वाला जो इसका रूट है वो देखते हैं यहाँ पे। एक बार थोड़ा सा आ, कलर को चेंज करूँगा वेट अ सेकेंड। कलर भाई कौन सा ले लें यहाँ पे ब्लू कलर का ले लेते हैं। देखो सेकंड नंबर पे आपका यहाँ पे आ जाता है कौन सा वाला रूट तो ये हो गया आपका ओखा से लेके ये हो जाता है आपका ओखा से लेके टूटीकोरिन वाला, ठीक है ना? तो ये वाला जो रूट है ये भी अगेन किसका है? विवेक एक्सप्रेस का है। अच्छा ये ओखा पता है कहाँ पर है? गुजरात में है ओखा, क्लियर है? कहाँ पर है ओखा आपका? गुजरात में है। अच्छा आप बताओ फटाफट से टूटीकोरिन कहाँ पे है? बोलो भाई फटाफट से, टूटीकोरिन कहाँ पे है? अगेन ये आपका तमिलनाडु यानी कि टीएन में है। अरे बात समझ में आ रही है क्या? फटाफट से हाँ बोलते जाओ। चलो अगले वाले question पे। अच्छा यहाँ पर ना ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ये वाली ट्रेन क्यों इंपॉर्टेंट है आपकी? ये दो बहुत ही रिलीजियसली इंपॉर्टेंट जो आपके एरियाज हैं उनको यहाँ पे जोड़ती है। एक तो कृष्ण जी की द्वारका हो गई, ठीक है ना, और दूसरा हो गया रामेश्वरम। तो इनको भी यहाँ पर कनेक्ट करने का काम करती है ये वाली ट्रेन। तो इसलिए आपका ये वाली जो ओखा से लेकर के टूटीकोरिन वाली विवेक एक्सप्रेस है, ये भी आपके लिए क्या हो जाती है, इंपॉर्टेंट हो जाती है। अरे बोलो क्लियर हुआ क्या? हाँ चलो अब आगे आते हैं। अच्छा ये चीज यहाँ पर समझे रहना कि ये ऐसा नहीं है कि द्वारका का पूरा जो पर्टिकुलर द्वारका का स्टेशन है वहाँ से कवर करती हो, लेकिन ये गुजरात में ही आपका द्वारका पड़ता है, तो बेसिकली आपका जो है द्वारका को रामेश्वरम से जोड़ देती है, क्योंकि जो रामेश्वरम है वो भी टूटीकोरिन के पास में है और जो ओखा के पास में पड़ता है वो आपका द्वारका पड़ता है, ठीक है। तो ये चीज है। चलिए थर्ड नंबर वाली विवेक पे आते हैं। ये वाला आपके इतनी इंफॉर्मेशन ध्यान में रखो, it is enough, exam point of view से इतना ही आपको जानना है। बाकी तो भाई कहानी तो बहुत सारी होती है, तो कहानी पे हमें ज्यादा नहीं जाना। चलिए थर्ड वाले पे आते हैं। आपका थर्ड नंबर की जो विवेक एक्सप्रेस है ये जाती है आपका मुंबई में जो बांद्रा टर्मिनस है, ठीक है ना। बांद्रा टर्मिनस से मैंने आपको कल एक ट्रेन बताई थी, बांद्रा टर्मिनस तक कौन सी जाती है, फटाफट से कमेंट करो कौन सी ट्रेन थी जो कि बांद्रा टर्मिनस तक जा रही थी, उसमें सिक्सटी परसेंटेज ऑफ भी था। ध्यान आया कि नहीं आया? चीजों का ऐसे रिलेट करते जाना और आई बात समझ में। बांद्रा टर्मिनस से आपका कहाँ तक जाती है ये? जम्मू तावी तक, ठीक है ना, जम्मू तावी तक जाती है। और ये ना दिल्ली से होकर के जाती है, जो आपका न्यू दिल्ली है यहाँ से होकर के जाती है ये आपका जम्मू तावी तक। तो बस इसका जो है रूट बस ध्यान में रखो, रूट भी क्या ही ध्यान में रखोगे, बस ये ध्यान में रखो एक विवेक एक्सप्रेस आपकी ये वाली भी है। फोर्थ नंबर पे आते हैं, ये चारों की चारों ट्रेन आपकी 2013 में ही लॉन्च की गई थी, ठीक है ना। चलो अब ये देखो यहाँ पर आपका जो फोर्थ नंबर पे आ जाता है वो हो जाती है आपकी संतरागच्ची से, ठीक है ना, संतरागच्ची से, संतरागच्ची से। अब ये जो है जो बच्चे कोलकाता साइड से बिलोंग करते हैं, वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते हैं, उनको पता होगा ये जो है एक आपका टाउन है बेसिकली हावड़ा कोलकाता के पास, ठीक है।
हावड़ा कोलकाता के पास में ये एक टाउन है और ये सांतरागच्छी से कनेक्ट करता है किसको? मैंगलोर को। क्लियर है? किसको कनेक्ट करता है? मैंगलोर को कनेक्ट ये करता है। क्लियर है भाई? समझ में आ रहा है ना सभी को? मैंगलोर कहाँ पर है पता है? मैंगलोर आपका कर्नाटका में है। तो बस ये जो है आपकी चार विवेक एक्सप्रेस हैं। स्टार्टिंग की दो के बारे में थोड़ी सी बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है, question पूछे जा सकते हैं। बाकी इतना ही ध्यान में रखो, Vivek express is completed. Clear हुआ? चलिए अगली वाली ट्रेन पे आते हैं जो कि आपको ध्यान में रखनी है। अरे यहाँ तक तो सबको समझ आ गया ना। चलो अब देखो, तो अब यहाँ पर हम पढ़ेंगे सुपर एनाकोंडा। देखो बड़ी ही इंपॉर्टेंट जो है ये फ्रेट ट्रेन हैं बेसिकली। अभी हम किसके बारे में पढ़ने वाले हैं? सुपर एनाकोंडा। और फिर आपका देखो नाम कितने प्यारे हैं, सुपर एनाकोंडा है, फिर दूसरी हो जाती है शेषनाग। क्लियर है? कौन सी है? शेष नाग है। और तीसरे नंबर पर हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं वासुकी के बारे में। क्लियर है? तो तीनों जो है फ्रेट ट्रेन हैं, ये तीनों की तीनों क्या है आपकी? फ्रेट ट्रेन हैं। क्लियर है? क्या है भाई? फ्रेट ट्रेन हैं। और इनके बारे में जरा सा चीजों को समझते हैं और कहानी शुरू होती है आपकी यहाँ पर एस ई सी आर से। तो भाई ये जो एस ई सी आर जोन है ना, ये इनकी भाई साहब अलग ही फैंटेसी है कि ये बड़े बड़े जो है बहुत सारे डब्बों को जोड़ के यहाँ पे फ्रेट ट्रेन ये अपने ही रिकॉर्ड यहाँ पे लगातार तोड़ते रहते हैं। तो बढ़िया है वैसे बहुत, आई मीन इनका पता है आपको जो एस ई सी आर का जोन है ना, अच्छा एस ई सी आर का फुल फॉर्म पता है ना सभी को? चलो यार एस ई सी आर के बारे में कुछ कुछ बातें हो जाएं। ये मैंने आपको जो है कल नहीं परसों वाली क्लास में बताया था शायद एस ई सी आर के बारे में। तो ये क्या होता है? साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे होता है, ठीक है ना, साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे। अच्छा मैंने देखो इसका फाउंडेशन डेट, अब यहाँ पर ना बच्चे बहुत ज्यादा कंफ्यूज हुए और दो तीन बच्चों ने डाउट भी पूछे कि उन्होंने पूछा सर आपने बताया कि इसको यहाँ पे फॉर्म कब किया गया, तो ये 1998 में फॉर्म की गई, आपने ये बताया, ठीक है, 20 सितंबर। क्लियर है? तो फिर आ, आपका देखो यहाँ पे ना क्या हुआ बेसिकली, जब मैं आपसे बात करता हूँ कि ये ये आपका एस्टैब्लिश कब हुआ, तो ये एस्टैब्लिश हुआ 1998 में। लेकिन अगर पूछें ये पूरी कंट्री में ऑपरेशन कब करने लगा, तो ये ऑपरेशनल हो गया था 2003 में। तो ये दो अलग अलग चीजें हैं, ठीक है, इनको एक साथ मिला के नहीं देखना है। ये एस्टैब्लिशमेंट ईयर है, ये पूरी कंट्री में जब ये काम करने लग गई आपकी रेलवे, ये वो वाली बात है। अच्छा अब ये जो एस ई सी आर है ना, समझो यार ये बहुत इंपॉर्टेंट जोन है और ये मोस्ट प्रॉफिटेबल जोन है आपका, मोस्ट प्रॉफिटेबल जोन है इंडिया का, मोस्ट प्रॉफिटेबल जोन है। अच्छा अब ये बता दो फटाफट से कि एस ई सी आर के जो है हेडक्वार्टर्स कहां पर हैं, बोलो जल्दी से एस ई सी आर के हेडक्वार्टर कहां पे हैं, अरे बोलो फटाफट से। तो ये है आपके बिलासपुर में। क्लियर है कहां पर है? बिलासपुर में है। कल भी मैंने आपको, कल नहीं इससे पिछली के पिछली वाली क्लास में भी मैंने आपको बताया था। तो ये चीजें हैं। अब देखो यहां पर हुआ क्या बेसिकली कि ये जो एस ई सी आर है, एस ई सी आर ने क्या किया आपका, अगर मैं आपसे बात करूं ईयर 2020 की, तो देखो यहां पे इन्होंने ईयर 2020 में क्या किया, भाई जून का यहाँ पर जो है आपका टाइम चल रहा था, जून 2020। तो इन्होंने क्या किया कि जो आपकी फ्रेट ट्रेन्स होती हैं, फ्रेट ट्रेन समझते हो सभी लोग, मालगाड़ियां, ठीक है ना, क्या होती हैं, फ्रेट ट्रेन्स होती हैं। तो इन्होंने क्या किया कि यहाँ पर जो फ्रेट ट्रेन्स के टोटल डब्बे हैं ना, कितने डब्बे, 177, 177 जो लोडेड वैगन्स हैं, यानी कि जो सामान भरा हुआ था इसमें पूरा मालगाड़ी के जो डब्बे थे वो पूरे भरे हुए थे 177, और इन सब डब्बों को इन्होंने एक साथ जोड़ दिया, ठीक है। मतलब टोटल जो है इन्होंने पूरी, अगर मैं बात करूं आपसे, टोटल 2 किलोमीटर की एक मालगाड़ी बना डाली, ठीक है ना, यानी कि 2 किलोमीटर की इन्होंने फ्रेट ट्रेन बना डाली। और 2020 में इससे पहले इतनी बड़ी फ्रेट ट्रेन कभी नहीं बनी थी, और यहाँ पर इन्होंने जो है इसको चलाया भी, ठीक है ना, ये आपकी चलाई भी गई। और ये बेसिकली कितनी ट्रेन को जोड़ के बनाई गई थी, ये 3 गुड्स ट्रेन को जोड़ करके बनाई गई थी, यानी कि 3 फ्रेट ट्रेन को जोड़ करके बनाई गई थी ये टोटल। तो ध्यान रखना, इस ट्रेन को यहाँ पर नाम क्या दिया गया, सुपर एनाकोंडा। क्लियर है, इस फ्रेट ट्रेन को क्या नाम दिया गया, सुपर एनाकोंडा। अब क्या हुआ भाई, इन्होंने कहा 2020 में अरे भाई चलो 2 किलोमीटर की तो बना दी, अभी भी जो है हमें शांति नहीं मिली, हम क्या करेंगे, इससे भी बड़ी बनाएंगे। सुपर एनाकोंडा के बारे में इतनी ही बातें ध्यान में रखनी है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए वासुकी। अब देखो यहां पर आपका आ जाता है दूसरे नंबर पे, आ, देखो ये ए कहां से आ गया, इसको थोड़ा सा हटाते हैं और कलर को चेंज करते हैं। देखो यहां पर आपका आ गया अब शेषनाग। अब यहां पर बात उठी, इनको यहां पे थोड़ी सी शांति नहीं मिलती है, और फिर ये क्या करते हैं, अब ये जो है यहाँ पर 251, 251, लेकिन ध्यान रखना ये कैसे थे, एम्प्टी वैगन्स थे, ठीक है, ये कैसे वैगन्स थे, एम्प्टी वैगन थे, यानी कि खाली डिब्बे थे। तो 251 एम्प्टी वैगन्स को जोड़ करके इन्होंने, और अगर मैं आपसे बात करूं टोटल इन्होंने कितने लोकोमोटिव लगाए, तो टोटल जो है इन्होंने 4 लोकोमोटिव का यहां पर यूज किया था। क्लियर है, कितने लोकोमोटिव का यूज किया, 4 लोकोमोटिव का, बहुत इंपॉर्टेंट है, फ्रेट ट्रेन है क्योंकि ये। क्लियर है। अब देखो क्या हुआ, ये इसकी जो टोटल लेंथ हो गई ना, ये हो गई 2.8 किलोमीटर की। तो फिर इसके बाद क्या हुआ, इंडिया की जो सबसे बड़ी फ्रेट ट्रेन बन गई वो बन गई शेषनाग, ठीक है ना, कौन सी बन गई, शेषनाग बन गई। और इसका जो मतलब कहां से कहां तक चली थी तो ये भी आपको पता होना चाहिए, नागपुर से लेकर के ये आपका जो बिलासपुर है इस रूट पर ये आपकी चली थी। क्लियर है, टोटल 260 किलोमीटर इसने कवर किया था ये जो आपकी शेषनाग है। यहां तक बात समझ में आई क्या, बोलो फटाफट से। हाँ हाँ जी, चलो अब यहाँ पर आपका शेषनाग हो गई। अब देखो सबसे इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट होती है, फिर इनको यहाँ पे इससे भी शांति नहीं मिली, और फिर हम आ जाते हैं 2021 में, और यहाँ पर इंट्रोड्यूस की जाती है वासुकी। क्लियर है, कौन सी आपकी इंट्रोड्यूस की जाती है, वासुकी। बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स इसके बारे में आपको ध्यान में रखने हैं। अच्छा, शेषनाग से भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं घुमाने के लिए।
तो देखो यहाँ पर इन्होंने वासुकी में क्या किया, इन्होंने फाइव जो फ्रेट ट्रेन थी ये जोड़ दी एक साथ। क्या कर दिया, फाइव फ्रेट ट्रेन को एक साथ जोड़ दिया। अब ध्यान देना, फाइव फ्रेट फाइव फ्रेट ट्रेन हो गई और टोटल जो डब्बे थे वो कितने थे भाई, 300 वेगन्स थे। क्लियर है, कितने वेगन्स थे अब, 300 वेगन्स यानी कि 300 डब्बे जो कि पाँच मालगाड़ियों के थे। और टोटल जो इसकी लेंथ बनी फिर ये टोटल लेंथ बन गई 3.5 किलोमीटर की। तो एज ऑफ नाउ अगर आपसे पूछे कि अब इंडिया की सबसे बड़ी ट्रेन कौन सी बनी थी, देखो सबसे बड़ी सबसे बिगेस्ट ट्रेन पूछेगा तब भी आंसर आपका वासुकी होगा। अगर वो वहाँ पे फ्रेट ट्रेन इस्तेमाल करे तब भी आपका वासुकी होगा। क्लियर है, बात समझ में आ रही है मेरी, ठीक है ना? क्योंकि ट्रेन तो होती है फ्रेट ट्रेन, मालगाड़ी क्या माल मालगाड़ी जो है वो आपकी क्या गाड़ी नहीं होती है ना? हिंदी वालों को ऐसे समझ में आएगा, बाकी इंग्लिश वाले ऐसे समझो फ्रेट ट्रेन क्या ट्रेन नहीं होती। क्लियर है ना? तो बात समझना, अगर आपसे पूछे कभी भी लॉन्गेस्ट ट्रेन इंडिया की कौन सी है तो वासुकी है। अब यहाँ पर देखो इसके बारे में आपसे question पूछा जा सकता है कि इसको लेकर के कितने लोग गए थे। तो इसको लेकर के ना बस एक लोको पायलट, एक लोको पायलट लेकर के गया था इसको, और एक जो है आपका एएलपी यानी कि साथ में जो बैठते हैं असिस्टेंट लोको पायलट, और फिर इसके बाद में यहाँ पर आपका एक गुड्स गार्ड। बस ये तीन लोग जो है इस पूरी की पूरी मालगाड़ी में थे। इतनी बड़ी 3.5 किलोमीटर की मालगाड़ी बढ़िया चली जा रही है, तो मतलब देख रहे हो कितना ज्यादा डेवलपमेंट हो रहा है ये। और यहाँ पर इसका रूट भी ध्यान में रखना, ये कहाँ से कहाँ कहाँ से कहाँ तक जो है ये आपकी चली हुई थी, ठीक है ना। तो टोटल इसने 224 किलोमीटर कवर किए थे, और ये आपकी भिलई से लेकर के कोरबा, भिलई से लेकर के जो कोरबा की डिस्टेंस है ये इसने कवर की थी। क्लियर है? तो ये चीज आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। और इसे टोटल टाइम कितना लगा, तो सेवन आवर्स लगे थे। अब क्योंकि भाई सबसे बड़ी ट्रेन है तो हमको ये सब चीजें भी ध्यान में रखनी चाहिए। क्लियर है? question तो कहीं से भी आ सकता है, छोड़ना थोड़ी ना है। समझ में आया क्या वासुकी के बारे में सीन पूरा क्लियर हो गया? तो अब किसी को कोई डाउट तो नहीं रहेगा, कोई यहाँ पे शेषनाग करते हुए कि अरे नहीं सबसे बड़ी शेषनाग है, सबसे बड़ी है सुपर एनाकोंडा, ये सब तो नहीं करेगा कोई। हाँ चलो अब आगे बढ़ते हैं हम अपना नेक्स्ट नंबर पे। एक छोटी सी लाइन यहाँ पे लिख लो, अगर आपसे कभी ये वाला question पूछ ले, यहाँ पर आप अलग से जो है एक लाइन लिख लो, आ, कलर को चेंज कर देता हूं। देखो यहाँ पर आपकी एक ट्रेन चलती है, आपने अगर सुना हो स्वर्ण जयंती एक्सप्रेस, ठीक है ना। स्वर्ण जयंती एक्सप्रेस एक क्या बेसिकली ये भी कई सारी ट्रेन हैं इसकी, मतलब स्वर्ण जयंती एक्सप्रेस करके अगर मैं आपसे बात करूँ तो टोटल आई थिंक सात या आठ ट्रेन चलती हैं, ठीक है ना, एट ट्रेन चलती हैं इसकी स्वर्ण जयंती एक्सप्रेस की। तो बेसिकली अब इंपॉर्टेंट क्या है इसके बारे में, तो जो स्वर्ण जयंती एक्सप्रेस है ना वो आपकी 1997 में लॉन्च की गई थी। क्यों की गई थी? 1947 में हमें क्या मिली थी भाई, आजादी मिली थी ना, तो इसके हमारे जो है फिफ्टियथ इंडिपेंडेंस डे के लिए है ना, क्या करने के लिए हमारा फिफ्टियथ, फिफ्टियथ जो है बेसिकली क्या हो जाता है आपका ये गोल्डन जुबली मनाने के लिए।
फिफ्टियथ गोल्डन जुबली मनाने के लिए आपका यहाँ पर क्या किया गया था, स्वर्ण जयंती एक्सप्रेस वाली जो ट्रेन है इनको लॉन्च किया गया था। ये एक सुपर फास्ट ट्रेन होती है, बाकी ज्यादा कुछ ध्यान में नहीं रखना। और एक डेवलपमेंट इसमें हुआ है, पहले जो अभी जो आप हीराकुड एक्सप्रेस जानते हो ना, हीराकुड एक्सप्रेस, तो वो अब तो हीराकुड बन गई है। और पहले ये जो हुआ करती थी हीराकुंड स्वर्ण जयंती एक्सप्रेस करके हुआ करती थी, लेकिन अब ये बेसिकली हीराकुंड हीराकुंड एक्सप्रेस बन गई है। बट ये लॉन्च इसी में हुई थी, इसी प्रोग्राम के अंतर्गत, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है क्या? तो ये फिफ्टियथ ईयर था इंडिया की इंडिपेंडेंस का। ये चीज तो खुद से लिख लोगे ना, इंडिपेंडेंस था ये फिफ्टियथ, लिख लेना अच्छे से, समझ रहे हो ना सभी लोग, क्लियर हो गया? ये वाली लाइन ध्यान में रखना, अगर कभी question पूछने का मन हुआ तो ये लोग पूछ लेंगे, ठीक है। चलो एग्जामिनर के बिल्कुल माइंड सेट में घुस जाना है। अब देखो यहाँ पर हम बात करने लग जाएंगे जो आपका इंटरनेशनली ट्रेन चलती हैं इंडिया की, तीन चार ट्रेन आपको पढ़नी पड़ेगी जो कि इंटरनेशनली चल रही थी या फिर अभी तक 2019 तक जो है पाकिस्तान के साथ चलती थी, उसके बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन देखेंगे, थोड़ी थोड़ी, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। अच्छा ये बताओ जरा मुझे, इंडिया जो है टोटल, बात ध्यान से देखना, अभी मुझे लग रहा है बहुत सारे बच्चे इसमें भी कंफ्यूज होंगे कि इंडिया की टोटल कितनी नेबरिंग कंट्रीज हैं। मैंने देखो ध्यान से क्या बोला है, मैंने क्या बोला आपसे, इंडिया की total neighbouring countries, total neighbouring countries. मैं यहाँ पर आपसे लैंड बॉर्डर या फिर वाटर बॉर्डर की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं पूछ रहा हूँ कितनी टोटल नेबरिंग कंट्रीज हैं। तो टोटल नाइन नेबरिंग कंट्रीज हैं, जिसमें से कि आपकी सेवन तो हैं लैंड वाली, ठीक है, सेवन कैसी हैं, लैंड वाली हैं, दो हैं आपकी वाटर बाउंड्री के साथ, जैसे कि आपका एक श्रीलंका हो गया, दूसरी हो जाती है कौन सी, मालदीव्स, क्लियर है। तो ये जो है अपना टोटल इंटरनेशनली जो बॉर्डर्स है इंडिया के, उसका सीन है। बाकी सेवन लैंड वाले सबको पता होंगे, आपका अफगानिस्तान, पाकिस्तान, चाइना, भूटान, नेपाल, है ना, ये सब हो गया, तो म्यांमार हो गया, और है ना, तो ये सब I think सबको पता होंगे। तो ये अब यहाँ पर आते हैं, बांग्लादेश हो गया, तो टोटल सेवन हो गया, मैंने बोल भी दिए। अब देखो यहाँ पर अपना ट्रेन लाइन किस किस के साथ में है। सबसे पहले यहाँ पर हम बात करेंगे बांग्लादेश की, जिसमें कि आपका मैत्री एक्सप्रेस वगैरह आ जाती है। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कि भाई बांग्लादेश के साथ में अपनी कौन कौन सी ट्रेन यहाँ पर चल रही है, है ना। देखो यहाँ पे तो बांग्लादेश के साथ हमारी कितनी ट्रेन चल रही है, यहाँ पे दो ट्रेन चल रही है, ठीक है ना। जो सबसे पुरानी ट्रेन है वो है आपकी मैत्री एक्सप्रेस, ठीक है, कौन सी है, मैत्री एक्सप्रेस। इसके बारे में आपको थोड़ा सा ध्यान से देखना है कि कब से चल रही है और इसके क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो मैत्री एक्सप्रेस आपकी कब से चलनी स्टार्ट हुई, तो फिर ये 2008 से जो है चलनी स्टार्ट हुई है। और अगर मैं आपसे बात करूं मैत्री एक्सप्रेस की, तो ये इंडिया में कहाँ से शुरू होती है, तो इंडिया के कोलकाता से स्टार्ट होती है ये, और आपका बांग्लादेश के ढाका के बीच में जो है चलती है। यानी कि पहला स्टॉप इसका कौन सा है, कोलकाता है। अच्छा, पहले क्या हुआ करता था कि जो इमिग्रेशन यहाँ पे बेसिकली जब आपका एक देश से दूसरे देश में जाते हैं तो इमिग्रेशन चेक होता है, ये भी समझ लो, ठीक है ना। अगर ये तो अब क्या ही पूछेगा, लेकिन ये आपकी नॉलेज के लिए हो जाएगा कि जो इमिग्रेशन चेक होता था ना पहले, वो आपका बेसिकली इंडिया में जो है पहले कोलकाता से जैसे जो भी आपके पैसेंजर थे वो बैठ गए, इसके बाद इनका इमिग्रेशन चेक होता था यहाँ पर गेड़े में, ठीक है ना। कहाँ पर होता था? गेड़े में होता था। और फिर बांग्लादेश में जैसे ये बांग्लादेश में एंटर किया तो यहाँ पे बांग्लादेश में पहले इनको दोरशोना में पहले इनका चेक किया जाता था, जो भी इमिग्रेशन वगैरह है, फिर इनको ढाका में लेके जाया जाता था। लेकिन अब कौन से ईयर से, तो फिर आपका 2017 से, 2017 से क्या कर दिया गया कि जो भी आपको यहाँ पे चेकिंग वगैरह करनी है, इमिग्रेशन चेक करना है, वो इंडिया में कोलकाता में ही बैठने से पहले हो जाएगा। और फिर ये ट्रेन आपकी दनादन चलती जाएगी, कोलकाता ढाका में जाके रुकेगी, ढाका में फिर आपका इमिग्रेशन चेक होगा, ठीक है ना। तो ये चीज है। बाकी 2008 में शुरू हुई। अब ये ध्यान में रखना कि इंडिया में मैत्री एक्सप्रेस को कौन देखता है, तो ईस्टर्न रेलवे देखती है इसको, ठीक है ना। कौन सी रेलवे देखती है, कौन सा रेलवे जोन में आ जाती है आपका? ईस्टर्न रेलवे जोन में। समझ में आती है क्या इतनी सी बात? अरे बोलो हाँ, क्लियर है। चलो अब ये कितने किलोमीटर चलती है, तो बेसिकली ये 400 किलोमीटर्स की जर्नी जो है कवर कर रही होती है और एक वीक में ये आपकी 5 टाइम्स चलती है, ठीक है ना। कितनी बार चलती है एक वीक में? 5 टाइम्स आपकी ये वाली ट्रेन रन कर रही होती है। अरे बात समझ में आ गई क्या? हाँ चलो, इतना इतनी सी बात आपको क्लियर हो गई, बस यही आपको ध्यान में रखना है, है ना। चलो, और ये जो आपका बेसिकली 5 डेज चल रही है ना, ये आपका 2020 में ही चेंज किया गया। इससे पहले आपका 4 डेज अ वीक चलती थी, ठीक है ना। 4 डेज अ वीक चला करती थी इससे पहले। ये क्या हो गया, एक सेकंड रुको, राइटिंग बड़ी गंदी सी आ रही है, थोड़ा सा ठीक करते हैं इसको। 4 डेज अ वीक आपकी पहले चला करती थी, 2020 से ये हो गया, ठीक है ना। तो ये सब बातें आपकी बहुत रिसेंटली ये सब डेवलपमेंट हुए हैं, इसीलिए मैं आपको सब कुछ बताता जा रहा हूँ, ठीक है ना। तो बांग्लादेश से एक हो गई मैत्री एक्सप्रेस। अब देखो दूसरी वाली जो ट्रेन अभी रिसेंट में चली है वो है आपकी बंधन, ठीक है ना। कौन सा है भाई? बंधन एक्सप्रेस, क्लियर है। और ये जो है नई नई चली हुई है, बीजेपी के रिजाइम में चली है। और ये कौन से ईयर में स्टार्ट हुई, तो 2017 में बंधन एक्सप्रेस यहाँ पर स्टार्ट की गई। और इसके बारे में आपको बस रूट ध्यान में रखना है, ये आपका इंडिया का जो कोलकाता रेलवे स्टेशन है यहाँ से स्टार्ट होती है और जो खुलवा खुल, खुलना रेलवे स्टेशन है बांग्लादेश का, वहां तक चलती है, ठीक है। बस इतनी सी बात ध्यान में रखो, बाकी कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है इससे। अब आते हैं हम बांग्लादेश के साथ में, ये दो ट्रेन हो गई। अगला वाला यहाँ पर कंट्री देखो, तो जरा सा यहाँ पे अपना यहाँ पे बात करते हैं पाकिस्तान की, ठीक है ना। किसकी बात करेंगे आप? पाकिस्तान की। तो देखो पाकिस्तान के साथ यहाँ पर दो ट्रेनें चला करती थी अपनी, एक तो थी समझौता एक्सप्रेस, कौन सी थी? एक थी अपनी समझौता एक्सप्रेस और दूसरी अपनी कौन सी थी? दूसरी थी थार एक्सप्रेस, ठीक है ना। तो इसके बारे में बेसिकली बात क्या है कि एट्थ ऑफ अक्टूबर से एट्थ एट्थ ऑफ़ अक्टूबर 2019 से जो है अब ये ट्रेन बंद कर दी गई है इनकी हरकतों की वजह से। तो यहाँ पर बेसिकली जो है समझौता एक्सप्रेस और थार एक्सप्रेस अब नहीं चलती है। लास्ट टाइम ये एट्थ अक्टूबर 2019 से जो है इनके ऊपर स्टे लगा दिया गया, अब ये नहीं चलती हैं बेसिकली। तो हमें भी ज़्यादा यहाँ पर इसके बारे में ध्यान चीज़ें रखनी नहीं है, बस एक चीज़ ध्यान में रख लो, ये वाली कब चली समझौता एक्सप्रेस तो बहुत पुरानी है। एक तो ये 1976 से इस ट्रेन ने चलना शुरू किया, 2019 में ही रुक जाती है। और ये <clears throat> देखो, और ये कहाँ से कहाँ तक चला करती है, तो स्टार्ट ये होती है समझौता एक्सप्रेस आपकी ओल्ड दिल्ली से, ठीक है ना। ओल्ड दिल्ली से जो आपका रेलवे स्टेशन है यहाँ से शुरू होती है और लाहौर जंक्शन जो है पाकिस्तान का यहाँ पर खत्म हुआ करती थी, ठीक है ना। चलो बस ये ध्यान में रखो। अब ओल्ड दिल्ली से चल रही है तो इंडिया में कौन इसको देखेगा, तो नॉर्दर्न रेलवे जोन जो है इसको यहाँ पर देख रहा होता है। बाकी ऐसे ही हम थोड़ा सा थार थोड़ा सा नीचे आते हैं, थार एक्सप्रेस के बारे में भी हम छोटी मोटी चीजें देखते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं थार एक्सप्रेस, ठीक है ना, थार एक्सप्रेस। अब ये वाली जो ट्रेन है ये स्टार्ट की गई थी 2006 में, क्लियर है। और कहाँ से कहाँ तक चला करती थी, तो जोधपुर से लेकर के ये आपका जोधपुर से स्टार्ट होती थी राजस्थान के, और कहाँ खत्म होती थी, कराची कैंटोनमेंट में, ठीक है ना। तो जोधपुर से कराची के बीच में ही चला करती थी। जोधपुर में बेसिकली स्टेशन जो है भगत की कोठी, भगत की कोठी करके जो स्टेशन है यहाँ से ये वाली ट्रेन चला करती थी। कोठी है ना, तो टी आएगा। चलो अब ये चीज हो गई, तो बस यहाँ पे इतना ध्यान में रखो। बाकी इंडिया में ये कौन सा रेलवे जोन संभालता था, तो नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे जोन, ठीक है ना। कौन सा, north western railway zone, clear है। तो बस इतनी सी बात ध्यान में रखो, बाकी तो फिर अब ज्यादा देखना नहीं है। बाकी देखो इसके बाद में चाइना के साथ अपनी कोई रेलवे लाइन अभी है नहीं, म्यांमार के साथ में कोई रेलवे लाइन अपनी अभी है नहीं, नेपाल के साथ में जो है अभी दो जगह चलती है, एक आपकी चलती है पैसेंजर ट्रेन, वो भी अभी मतलब ऐसे रुक रुक कुछ खास अभी उसके ऊपर डेवलपमेंट चल रहा है, और फिर आपका एक फ्रेट ट्रेन चलती है, वो भी ऐसी ज़्यादा कुछ खास नहीं है, उसके बारे में नहीं पढ़ना है, ठीक है ना। नेपाल हो गया आपका, म्यांमार हो गया, चाइना हो गया, इसके बाद में हाँ श्रीलंका के बारे में एक चीज़ देखो, श्रीलंका के साथ ना अपनी एक ट्रेन चला करती थी बहुत पहले। तो बेसिकली क्या हुआ यहाँ पे, अब ये ना आप थोड़ा सा देख ही लो इसको, ठीक है। ये देखो यहाँ पर आप थोड़ा सा अच्छे से देख लो, ट्रेन का नाम है बोट मेल, ठीक है ना। क्या है ट्रेन का नाम, बोट मेल है। और ये ट्रेन ना बहुत पुरानी है, बहुत पुरानी का मतलब बहुत पुरानी है, 1914 से जो है ये चल रही है, ठीक है ना। तो <coughs> देखो 1914 से ये वाली ट्रेन चल रही है और <coughs> क्या है यार, देखो यहाँ पर आपका 1914 से चल रही है। और ये अभी बेसिकली हुआ क्या यहाँ पे, आपका ईयर 1964 में यहाँ पे एक बहुत बड़ा साइक्लोन आता है, ठीक है। क्या आता है, एक बहुत बड़ा साइक्लोन आता है। तो यहाँ पर जो ब्रिज हुआ करता था या फिर बेसिकली जो यहाँ पे वेव्स की वजह से क्या हुआ, यहाँ का जितना भी रेलवे ट्रैक थे, जो भी रेलवे ट्रैक्स थे धनुषकोडी के आसपास के, वो टूट गए। तो फिर तब से जो है यहाँ पर फिर आगे फेरी, देखो ये आपका, आप लोगों को पता है भाई इंडिया और श्रीलंका के बीच में जो है आपका वो तो है नहीं, ब्रिज वगैरह भी पूरा अच्छे से बना नहीं है, ऐसा रेलवे का ब्रिज जो बना हुआ हो, तो यहाँ पर ना फेरी सर्विसेज चला करती थी कि यहाँ से यहाँ तक ट्रेन आएगी, फिर आगे सारी फेरी सर्विसेज चलेंगी रामेश्वरम से तो धनुषकोडी के आगे, ठीक है ना। तो वो बेसिकली क्या हुआ आपका, ये 1964 के साइक्लोन से बहुत एक ट्रेन तो पूरी की पूरी जो है वॉश कर गई थी ये पूरी पैसेंजर ट्रेन, और इसका जो ट्रैक था वो भी पूरा खराब हो गया, उखड़ गया था ये पूरा का पूरा ट्रेन। तो अब जो आपका यहाँ पर ट्रेन चलती है राइट नाउ, तो ये आपका चेन्नई में एगमोर, चेन्नई एगमोर स्टेशन से लेकर के रामेश्वरम तक ये वाली ट्रेन जाती है। इसके आगे से जो है अब आपका ये श्रीलंका को लिंक नहीं करती है, ठीक है ना, रामेश्वरम। तो बेसिकली ये बातचीत है इसके बारे में, समझ गए। तो अब, अब ये श्रीलंका को तो पूरा लिंक करती नहीं है, बाकी बस आ, इंडिया इंडिया में एगमोर से लेके राजस्थान, बेसिकली एगमोर, चेन्नई एगमोर है ये आपका, तो चेन्नई एगमोर से रामेश्वरम को ये कनेक्ट करती है। <coughs> एक सेकंड रुको, पानी पीता हूँ। अच्छा, यहाँ पर देखो मैंने आपको पढ़ने का एक तरीका बताया था, जिन बच्चे, जो बच्चे ना इस अकॉर्डिंगली पढ़ रहे हैं जैसा मैंने आपको बताया हुआ है, उनको यहाँ पर चेंज ऑफ कोर्स देखने को मिल रहा होगा और आपको कोई भी question ऐसा नहीं बचेगा जो आपसे सॉल्व ना हो, ठीक है ना, History of Indian Railways में। तो मैंने आपको जिस तरीके से बताया है उस अप्रोच के साथ चलो। मैं आपसे बोल रहा हूँ कि डेली डेली याद करने हैं ये सब, तो याद करो। आप अगर ये सोच रहे हो ना कि आपको कोई भी, अगर आप दो, दो से तीन क्लास अगर आपने मिस कर दी और आप ये सोच रहे हो कि मैं सिंगल डे में दोनों दो से तीन क्लास के एक साथ कर लूंगा और फिर मुझे याद भी हो जाएगी, तो ऐसा नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो जिस दिन जो क्लास दी जा रही है उसको पूरा लर्न करना है। मुझे पता है आपको कितना डाइजेस्ट हो पाएगा, कितना आप एसिमिलेट कर पाओगे या कितना आप पचा पाओगे, ठीक है ना। तो जितना एक दिन में दिया जा रहा है पूरा का पूरा ग्रेस्प कर लेना है, ठीक है। और जो सीआरएम की क्लास है आपकी कस्टमर रिलेशन मैनेजमेंट या फिर आपका कस्टमर रिलेशन की है, ये फिफ्टींथ से आपकी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। यानी कि हमारा ये जो पूरा का पूरा History of Indian Railways है, बिल्कुल जो भी बचा खुचा जो भी कुछ है वो सब भी फिनिश हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पर फटाफट से एक फैक्ट नोट डाउन करो, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हैं कि फास्टेस्ट ट्रेन ऑफ इंडिया कौन सी है। Fastest train of India, fastest train of India. अच्छा, यहाँ पर मैं आपको कुछ फैक्ट लिखवा रहा हूँ, अच्छे से नोट डाउन कर लेना, ठीक है ना। फास्टेस्ट ट्रेन ऑफ इंडिया कौन सी है, तो फास्टेस्ट ट्रेन हो जाती है आपकी वंदे भारत एक्सप्रेस, ठीक है ना। वंदे भारत एक्सप्रेस, बहुत सारे लोग यहाँ पर अब गतिमान एक्सप्रेस को उठा करके लेके आएंगे, लेकिन दैट इज नॉट करेक्ट, ठीक है ना। वंदे, जो गतिमान एक्सप्रेस है वो आपकी अब फास्टेस्ट ट्रेन नहीं है, पहले हुआ करती थी, लेकिन जब से वंदे भारत लॉन्च हुई है it is the fastest train of India, क्योंकि इसने जो है इसकी मैक्सिमम स्पीड 180 है और इसने 130 को हिट किया हुआ है। और जो वंदे भारत है उसकी मैक्सिमम 160 है और वो एवरेज अभी 100 के आसपास ही चल रही होती है, ठीक है ना। तो ये चीज़ है। अभी राइट नाउ फास्टेस्ट कौन सी है, वंदे भारत है, ध्यान रखना। अच्छा, अब और क्वेश्चन, और यहाँ पर फैक्ट आप नोट डाउन करो, बहुत अच्छे से इसको याद कर लेना और इन सभी चीज़ों को। आपसे अगर यहाँ पर question पूछा जाए कि फास्टेस्ट ट्रेन हो गई। अब स्लोएस्ट ट्रेन कौन सी है, ठीक है ना, स्लोएस्ट ट्रेन ऑफ इंडिया। बहुत सारे बच्चे जो है इस चीज़ पर यहाँ पर फोकस करते नहीं है कि फास्टेस्ट ट्रेन कौन सी है, स्लोएस्ट ट्रेन कौन सी है। तो स्लोएस्ट ट्रेन है आपकी यहाँ पर, जो मैंने आपको बताया था ना, क्या बताया था एक मैंने, टॉय ट्रेन करके चलती है वो, उसको हमने बोला था टॉय ट्रेन जैसी है, कौन सी है, ऊटी नीलगिरी पैसेंजर ट्रेन, ठीक है ना। ऊटी से नीलगिरी पैसेंजर ट्रेन जो है इसकी स्पीड है टेन किलोमीटर पर आवर। तो बस भाई वही बात है, टॉय ट्रेन जैसे ये चलती है, कितनी है, टेन किलोमीटर पर आवर इसकी स्पीड है। अरे बोलो हाँ क्लियर हुआ क्या? हम्म चलो, और वंदे भारत के बारे में आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे ही चुका हूँ। चलो और इन्फॉर्मेशन देखो यहाँ पे जी, सारे के सारे फैक्ट यहाँ से, मतलब बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से बनते हैं। अगर आपसे कभी question पूछ ले कि ऐसा कौन सा रेलवे स्टेशन है, क्या question पूछ ले आपसे, ऐसा कौन सा रेलवे स्टेशन है जो कि आधा आपके दूसरे स्टेट में, हाफ दूसरे स्टेट में, हाफ आपका दूसरे स्टेट में, यानी कि दो स्टेट में है ये स्टेशन। तो ये हो जाता है आपका कौन सा, नवापुर रेलवे स्टेशन। कौन सा रेलवे स्टेशन है, नवापुर रेलवे स्टेशन है, नोट डाउन कर लेना। अब ये नवापुर रेलवे स्टेशन कहाँ पर है, तो आधा तो है ये आपका गुजरात में, ठीक है, आधा कहाँ पर है, आधा है आपका गुजरात में, और आधा ये पड़ता है महाराष्ट्र में, ठीक है, कहाँ पड़ता है आधा, महाराष्ट्र में पड़ता है। तो ये और आप फैक्ट यहाँ पर नोट डाउन कर लो, ठीक है। और भी ऐसे कुछ, अब देखो कल की क्लास में हम क्या कर रहे होंगे, तो कल की क्लास में थोड़े से और फैक्ट देखेंगे, और जो भी आपका प्लेटफॉर्म से रिलेटेड वाले फैक्ट है इंपॉर्टेंट, जैसे लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म कौन सा है, लॉन्गेस्ट ब्रिज कौन सा है, हाईएस्ट ब्रिज कौन सा है, ठीक है, ये सब चीज़ें कंप्लीट करेंगे जो फैक्चुअल बातें हैं। उसके बाद में आपको मैं कल आरआरबी बोर्ड से जो भी जितने भी क्वेश्चंस बनेंगे, आरपीएफ से जितने क्वेश्चंस बनेंगे, हॉस्पिटल जो आपका पहला रेलवे का बना वो देखेंगे हम, और जो इंस्टीट्यूशंस ऑफ इंडियन रेलवे हैं, ठीक है ना, इंस्टीट्यू-, इंस्टीट्यूशंस नहीं बेसिकली सब्सिडियरीज करेंगे कल, ठीक है ना, इंस्टीट्यूशंस की अलग क्लास कराऊंगा। क्या करेंगे, सब्सिडरीज ऑफ इंडियन रेलवेज, ठीक है। तो ये सभी कहानी पूरी की पूरी निपटा लेंगे, बस आपका फिनिश हो जाएगा ये, और फिफ्टीन से हम जो है अपना सीआरएम स्टार्ट करेंगे एज आई प्रॉमिस्ड, ठीक है ना। तो जो मैं बोलता हूँ वो मैं करा ही देता हूँ, ठीक है, तो ये टेंशन नहीं लेनी। और अच्छा एक चीज़ और, मैं अभी आपको जो है दो चीज़ें बच रही हैं, एक आपका किसान रेल, क्या बच रही है, एक तो आपकी किसान रेल बच रही है, दूसरी आपकी ऑक्सीजन एक्सप्रेस। ये मैंने अभी जो है जानबूझकर नहीं कराया है। एक तो आपका ये किसान रेल की ना स्पेशल वीडियो आएगी, आज ही आएगी, और ये स्पेशल वीडियो आपकी आ जाएगी सेवन पी एम को, ठीक है ना। कब आएगी, सेवन पी एम को आएगी। किसान रेल के बारे में जितनी भी सारी बातें हैं ना वो आपकी इसमें कवर कराऊंगा, क्योंकि ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, अलग से मैं इसलिए करा रहा हूँ क्योंकि, अ, थोड़ी सी ज़्यादा कहानी है इसके बारे में, ठीक है ना। अच्छे समझाऊंगा किसान रेल के बारे में, काफ़ी सारे बच्चों को नहीं पता इसके बारे में। और ऑक्सीजन एक्सप्रेस में आपको, मैंने आपको बताया ना रेलवे का करंट अफेयर कराऊंगा, तो उसमें मैं आपको कराता हूँ, क्योंकि बेसिकली बात क्या है ना, अभी ऑक्सीजन एक्सप्रेस राइट नाउ चल रही है, तो इसके बारे में आपको जितने भी फैक्ट निकल के आएंगे ना वो अभी अराउंड समझ लो आप सात से दस दिन के बाद में फैक्ट निकल के आएंगे इसके बारे में, जो भी कितनी ऑक्सीजन एक्सप्रेस चल गई है, है ना, तो वो मैं आपको सेवन टू टेन डेज के बाद में कराऊंगा ऑक्सीजन एक्सप्रेस, वो तब ज़्यादा फ्रूटफुल होगा। बात मेरी समझ में आ रही है ना, मुझे पता है आपको कब क्या करवाना है, तो इतनी टेंशन मत लिया करो।
तो जितना मैंने आपको भी चीज़ें दी है ना, बहुत सोच समझ के चीज़ें देता हूँ। एक तो आप लोग ना जो बोल, जितने बच्चों ने ना अच्छा एक तो ऑनेस्टली ये चीज़ बताओ, जो मैंने आपको स्टार्टिंग से जैसा जैसा मैंने फॉलो करने को कहा है, जो लोग स्टार्टिंग से फॉलो कर रहे हैं उनको यहाँ पर कैसा फील हो रहा है? आप जाकर कहीं के भी आप क्विज लगा लो, कुछ भी लगा लो, आपको जाकर के कैसा फील हो रहा है बताओ फटाफट से, ठीक है ना। और जो बच्चे थोड़ी सी अपनी चला रहे हैं कि नहीं हम तो एक बार में दो तीन क्लास करेंगे, एक बार में चार क्लास कर लेंगे, हो जाएगा, तो देखो आपको डियर ये लास्ट वाली क्लासेस तो याद नहीं होने वाली। एक दिन में उतना ही मैंने कराया है जितना आप लोग एसिमुलेट कर पाओगे, ज़्यादा से ज़्यादा दो क्लास कर पाओगे एक दिन में, बट इससे ज़्यादा का मटेरियल आपको याद ही नहीं रह पाएगा, फिर वो उसका कोई मतलब ही नहीं है, फिर तो आप बस ऐसे ठूस ठूस के बढ़ते जा रहे हो, वो फिर इतना फ़ायदेमंद नहीं है, है ना। तो ये चीज़ है, बात समझ में आ रही है सभी को? तो <coughs> ठीक है यार, फिर ये सारी की सारी चीज़ें हैं। <coughs> ठीक है, तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं, आप लोग अच्छे से पढ़ाई करिए और कोई दिक्कत समस्या आती है तो नीचे आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हो, वो मैं आपका डाउट दूर कर दूंगा, ठीक है। सो एंड करूंगा यहीं पर सेशन को। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.